आज भारत में 40 से ज़्यादा शहर ऐसे हैं जहाँ पर मेट्रो रेल प्रोजेक्ट्स को अप्रूव कर दिया गया है। इनमें से कई सारे ऑपरेशनल ही है और मोस्टली इन सारे प्रोजेक्ट्स के काम अंडर कंस्ट्रक्शन है, लेकिन एक ही monorail है Mumbai में। Monorail भी एक अच्छा मीडियम ऑफ ट्रांसपोर्टेशन नजर आता है, तो फिर बाकी शहर क्यों monorail को अडेप्ट नहीं करते और आखिर Mumbai अकेला शहर कैसे बन गया जहां पर monorail बनी? आज इन्हीं सवालों का हम जवाब देंगे। पहली बात दोस्तों, monorail कोई ऐसी मीडियम ऑफ ट्रांसपोर्टेशन नहीं है जो कि सिर्फ India में फेल हुई। Monorail का जो ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम है वो पूरी दुनिया के अंदर बहुत रेयर है, बहुत कम जगहों पे चलाया गया है और सक्सेसफुली चलाए जाने वाले monorail सब हाथ पे गिन सको उतनी ही बचे हैं दुनिया के अंदर। अब बात करें कि क्यों monorail फेल हुई स्पेशली भारत और ग्लोबल कॉन्टेक्स्ट के अंदर, उसके पहले इसका ओरिजिन समझना जरूरी है। तो दोस्तों 1820 के रशिया में इवान लैमनोव ने इसको बनाया था। बेसिकली जो उस जमाने में दो पटरियों पर चलने वाली ट्रेन का चलन था, तब इस पटरी को एक सिंगल पटरी पे ले जाने की कोशिश में इसकी डेवलपमेंट हुई थी और ये एक प्रोटोटाइप बन के ही रही। इसके बारे में ज्यादा कुछ बाद में बात की नहीं गई। लेकिन साल 1959 में जब डिज्नीलैंड बन गया था तब वॉल्ट डिज्नी चाहते थे कि वो कोई ऐसा मीडियम ऑफ ट्रांसपोर्टेशन लोगों को दे वहां पर अपने पार्क्स के बीच में ट्रैवल करने के लिए जो फ्यूचरिस्टिक लगे, यूनिक हो और लोगों को वो एक एक्सपीरियंस प्रोवाइड करे, ना सिर्फ एक कोई भी मीडियम जो एक से दूसरी जगह जाने के लिए बनाया गया है। और इसी के अंदर उन्हें पता चला monorail टेक्नोलॉजी के बारे में और दुनिया की सबसे पहली डेली ऑपरेटिंग monorail शुरू हुई साल 1959 में यूएसए के डिज्नीलैंड के अंदर और ये लोगों में पॉपुलर हुई। एक सिंगल ट्रैक पर उसे गले लगाते हुए चलने वाली monorail जो है वो ऑब्वियसली बहुत ज्यादा मॉडर्न एंड फ्यूचरिस्टिक नजर आती थी। आप सोच के देखिए ये साल 1959 है और लोगों ने भी उसे उतना ही पसंद किया। लेकिन ये कोई public transportation मीडियम नहीं थी किसी शहर के लिए, ये एक वैनिटी प्रोजेक्ट था बस किसी इंटरनल एरिया के अंदर लोगों को ट्रांसपोर्ट करने के लिए। लेकिन ये लाइमलाइट में ले आया monorail को। इसके बाद में चलन शुरू हुआ कुछ शहरों का इसे अडॉप्ट करने से और कुछ Indo Pacific countries, Australia, USA कुछ शहर, इन्होंने monorail को अडॉप्ट करना शुरू किया। लेकिन कभी भी कोई भी monorail सिस्टम्स आज दुनिया में वाइड स्प्रेड नहीं बन पाई। अगर आप metro सिस्टम्स को देखो तो शहरों के अंदर 15, 20, 25 लाइंस होती है अलग अलग metro की। Monorail आपको हर शहर के अंदर एक दो लाइन नजर आएंगी। तो ये फेल क्यों हुई? पहली बात, monorail जो है ये metro और जो दूसरे मीडियम ऑफ ट्रांसपोर्टेशन होते हैं नीचे वाले BRTS systems, light transit, trams, इनके बीच में कोई बहुत डिफरेंस क्रिएट नहीं करती जो उनको जस्टिफाई कर पाए। Monorail स्लो होती है, वो 80-90 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चल नहीं सकती। अगर वो उतनी स्पीड से चल नहीं सकती तो उनको ऐसे रूट्स पर नहीं लगाया जा सकता जिनकी लाइंस 40-50 किलोमीटर लंबी हो, क्योंकि फिर वो पूरी जर्नी बहुत टाइम कंज्यूमिंग बन जाएगी। इसके अलावा monorail जो है वो कंपैरेटिवली कम पैसेंजर्स को ढोती है metro के हिसाब से, और जो बीआरटीएस बस लेन का सिस्टम है, मल्टीपल बसेस कहीं पे चला दिए जाए या कोई लाइट रेल ट्रांसपोर्ट सिस्टम है, आर्टिकुलेटिंग बसेस का हो गया, ट्रैम्स का हो गया, वो जितने पैसेंजर ढो सकते हैं उससे थोड़े से ही ज्यादा monorail के अंदर बैठ सकते हैं। तो अगर वो इतने से ही पैसेंजर्स के नंबर में डिफरेंस क्रिएट करवा रही है तो फिर उसके पहले वाले मीडियम से बहुत ज्यादा पैसे इन्वेस्ट करके कोई क्यों monorail बनाएगा। वहीं पर अगर बहुत ज्यादा पैसे इन्वेस्ट करने ही है तो अगर metro system बनाई जाए तो वहां पे ना सिर्फ passengers number multifold times increase हो जाता है, लेकिन इस सिस्टम को अंडरग्राउंड भी बनाया जा सकता है, ऑन ग्रिड भी बनाया जा सकता है, एलिवेटेड कॉरिडोर्स भी बनाया जाता है जिसकी लेंथ कुछ भी हो सकती है और जो ग्रेडियंट्स होती है एलिवेटेड के अंदर वो भी चेंज हो सकती है। उसके जो कोच टाइप है वो वो बनाने के बाद में बहुत ज़्यादा पैसेंजर्स को वो हैंडल कर सकते हैं। इसके अलावा metro ने एक चीज़ जीतने में सक्सेस हासिल की है, वो ये है कि इसे इतना ज़्यादा बनाया गया है दुनिया भर के कई सारे शहरों के अंदर कि आज एक एक मशीन से लेके कोच से लेके station, platforms, design, structure, tunnel boring machine, tracks, electrical systems, ये मास प्रोड्यूस होना शुरू हो गए हैं और इजीली कहीं पर भी किसी भी शहर में metro को बनाया जा सकता है। लेकिन monorail क्योंकि इतनी कम पॉपुलर हुई, इसके बीच में अटके रहने की वजह से दोनों मीडियम्स के अंदर कि इसके लिए कोई भी डेडिकेटेड कंपनीज मौजूद नहीं है जो सिर्फ और सिर्फ monorail का काम करे, जिसके कारण इसे बनाना भी मुश्किल होता है। हालांकि जो आरसीसी वर्क है, कंस्ट्रक्शन वर्क है, वो monorail का metro से सस्ता तो है, लेकिन ऑपरेशनल कॉस्ट इसके metro से भी महंगे निकल जाते हैं। monorail प्रोजेक्ट को कई बार एज नोवेल्टी आइटम, कोई लैंडमार्क प्रोजेक्ट बनाना है, इस तरीके से कंसीव करके बनाया गया था। कभी भी ये सोचा जाता था कि अगर पैसे लगाए जा रहे हैं प्रोजेक्ट के अंदर तो सफलता तो मिल ही जाएगी, लेकिन हमेशा ऐसा नहीं होता, ये आप सब जानते हैं। हमेशा पैसे सक्सेस नहीं ले आती, स्पेशली रियल लाइफ में। एक ज़माने में जो चीज़ें पैसों से तोली तक नहीं जाती थी, उन चीज़ों को आज लोगों ने पैसों के जरिए बेचना शुरू कर दिया है, चाहे मॉरल्स, एथिक्स या फिर एटिकेट्स क्यों ना हो। लेकिन फिर भी ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जिनमें सिर्फ पैसे आप इस्तेमाल नहीं कर सकते उस चीज़ को पाने के लिए। इस चीज़ के बारे में हम ज़्यादा जान सकते हो what money can't buy in Hindi इस बुक समरी के अंदर KukuFM के ऊपर। दस हज़ार से ज़्यादा ऑडियो कंटेंट के साथ आप कई सारे भाषा और जॉनराज में KukuFM का इस्तेमाल कर सकते हो अपनी नॉलेज को बढ़ाने के लिए और अपने फ्यूचर को बेहतर बनाने के लिए। अब चाहे आपका पास्ट कैसा भी रहा हो, इंग्लिश आए या ना आए, लेकिन अब तरक्की सबका हक है। और यहाँ पर आपकी मदद करेगा KukuFM, जो इस दिवाली KukuFM के प्रीमियम सब्सक्रिप्शन पर ना सिर्फ 50% ऑफ दे रहा है DIWALI50 इस Coupon code का इस्तेमाल करने के बाद, लेकिन आपको मौका दे रहा है 10 लाख रुपए के गिफ्ट जीतने के लिए, फिर चाहे वो कार हो, गोल्ड चेन, वाउचर्स या और कोई। तो चलिए बनाएं ये Diwali Kamyabi wali, लेकिन ये वैलिड होगा सिर्फ 25 October तक। तो आज ही डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक के जरिए KukuFM को डाउनलोड करें, DIWALI50 इस Coupon code का इस्तेमाल करें इसके प्रीमियम सब्सक्रिप्शन के परचेस के समय, जो आपको 399 सब्सक्रिप्शन सिर्फ वन नाइन रुपीज में दिला देगा। अब अपने टाइम को प्रोडक्टिवली स्पेंड करना शुरू करें। इसके अलावा पॉपुलेशन की भी बात अगर हम करें तो monorail के लिए भी पॉपुलेशन डेंसिटी ज़्यादा होना ज़रूरी है और इसीलिए इन्हें भी ऐसे शहर में बनाया जाता है जहाँ पर कम डिस्टेंस पे बहुत ज़्यादा लोग ट्रैवल कर रहे हो और वहीं पे इनको थोड़ा बहुत सक्सेसफुल देखा गया है। हाथ में आप गिन पाओ उतने शहर आज दुनिया में है जहाँ पर monorail successfully daily as daily transportation vehicles चलती है, जहाँ पर जापान, चाइना इन जैसे दो देश है। अब बात करते हैं India के कॉन्टेक्स्ट में। Mumbai की monorail और स्पेसिफिकली कहें तो India का पूरा monorail system एक बहुत ज़्यादा हाइप टॉपिक थी 2006 से लेकर 2012 के बीच। Mumbai की monorail क्यों फेल हुई इसके बारे में मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो बनाई है जहां पर मैंने आपको कहा था कि 3 लाख से ज्यादा जो एक्सपेक्टेड पैसेंजर्स थे monorail को यूज करने वाले, वो कभी 20,000 के ऊपर भी जा नहीं पाए। इनफैक्ट आज भी जो आपने कई सारी वीडियो खुद वीडियो में देखी होगी, monorail स्टेशन खाली पड़े हैं। और ये जो फुटेज है वो खुद मैंने और गरीब साइंटिस्ट ने कलेक्ट किया था जब हमने देखा कि स्टाफ से कम पैसेंजर्स जो है एक्चुअली मोनोरेल्स का इस्तेमाल कर रहे थे। तो इस फेलियर के ऊपर जो वीडियो मैंने बनाया है उसको मैं शॉर्ट में इस वीडियो में एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूँ। Mumbai की monorail को ऐसे रीजन में बनाया गया जहाँ पर डेंसिटी कम थी, जो हमने पहले बात की।
इसके अलावा इसका रूट इस तरीके से ओपन किया गया कि वो दो ऐसे पॉइंट्स के बीच में था जहां पर लोग एक्चुअल में ट्रैवल करना चाहते ही नहीं। और जैसे मैंने इस वीडियो में पहले कहा, दूसरी medium of transportation easily available थे, लोकल ट्रेन अवेलेबल थी, बसेस अवेलेबल थे, तो कोई क्यों एफर्ट्स लेता दो मीडियम ऑफ ट्रांसपोर्टेशन चेंज करते हुए सेम डेस्टिनेशन पर पहुंचने के लिए। और इसके कारण Mumbai की monorail फेल हुई। जब सेकंड फेज खुला तो उसके बाद में जो मैंने फिर से इस वीडियो में चीजें मेंशन की मेंटेनेंस और अपकीप रिलेटेड, वो चीजें आड़े आने लगी। अब monorail सेकंड फेज में वहां तक तो बन गई थी जेकब सर्कल तक, जहां पे वो तीनों लोकल ट्रेन लाइन्स को कनेक्ट कर रही थी, लोगों को एक से दूसरी जगह ले जा रही थी जहां पर उनकी जरूरत भी थी। लेंथ में इतनी नहीं थी लेकिन इंपॉर्टेंट वो बन रही थी। लेकिन क्योंकि metro की तरह इसका सिस्टम इतना एफिशिएंट नहीं है ग्लोबल सप्लाई चेन में, तो यहाँ पर एक साल तक monorail बंद थी क्योंकि पार्ट्स वगैरह ठीक से नहीं मिल पा रहे थे, इनके जो रेक्स है वो काम नहीं कर पा रहे थे। metro में ये चीज़ हफ्ते भर के अंदर हो जाती है, कुछ दिनों में हो जाती है। इसके अलावा नए रेक्स ऑर्डर करने के लिए भी यहाँ पे टेंडर्स में बहुत कम कंपनीज आई, क्योंकि यहाँ पे रेक्स कम है तो यहाँ पर बड़े बड़े गैप्स के बीच में जो अराउंड ट्वेंटी मिनट से लेकर फोर्टी मिनट्स का हो सकता है, उसके बीच में monorail एक्चुअल में चल पाती है। और इस सब के अंदर अगर हम देखें तो monorail ओवरऑल पैसेंजर्स के लिए अच्छा ट्रांसपोर्ट सिस्टम नहीं बना। छोटी मोटी चीजों की बात करें तो monorail थोड़ी अनकंफर्टेबल भी है, metro के कंपैरिजन में बहुत वो वाइब्रेट होती है, स्पीड की हमने बात तो की ही है। इसके अलावा इसके डिजाइन के अंदर ज्यादा ग्रेडियंट्स नहीं हो सकते, स्लोप पे ज्यादा नहीं चढ़ सकती, उन चीजों की वजह से लोग इसे पसंद नहीं करते। लेकिन यहाँ पर एक चीज ध्यान देना जरूरी ये भी है कि Mumbai की monorail ने सिर्फ और सिर्फ टेक्नोलॉजी के अंदर प्रॉब्लम्स होने की वजह से दिक्कतें फेस नहीं की, रूट प्लानिंग, ओपनिंग, इन चीजों के अंदर गैप हुए। फेज वन फेज टू के बीच में दस साल से ज्यादा का गैप था। तो Mumbai के फेलियर को अकेला रीजन नहीं माना जा सकता कि क्यों all over India monorails fail हुई। यहाँ पर अब हम बात कर रहे हैं इमोशनल एस्पेक्ट की। जब Mumbai में monorail इनॉग्रेट हुई तब हैदराबाद, कोलकाता, दिल्ली, इन शहरों के अंदर भी बात होना शुरू हुई थी कि हम भी monorail सिस्टम्स बनाएंगे। लेकिन गवर्नमेंट ने यहाँ पर काफी आगे बढ़ने के बाद में Mumbai के monorail को देखते हुए चीजें पीछे करना शुरू की। जैसे हम बात करें तो कोलकाता में साल 2016 में ही परमिशंस मिल गई थी monorail को बनाने के लिए और बर्न स्टैंडर्ड नाम की कंपनी को परमिशंस भी मिल गई थी टेंडर्स फ्लोट करने के लिए monorail को बनाने के लिए। लेकिन यहाँ के वेस्टर्न कोस्ट सिटी में जो Mumbai में इश्यूज आ रहे थे उसे देखते हुए प्लान को कैंसिल किया गया। और आज जब भी अगर monorail की बात हुई है Mumbai के अंदर monorail लॉन्च होने के बाद में, तो Mumbai के फेलियर को, Mumbai के व्हाइट एलिफेंट monorail प्रोजेक्ट को एज एग्जाम्पल बताते हुए चीजों को किया जा रहा है। monorail में कमियां हैं, दिखती है बहुत बढ़िया है। इसके अलावा monorail कुछ एप्लीकेशंस के अंदर बहुत अच्छा काम कर भी सकती है, लेकिन ये एक अटका हुआ मीडियम है जो कि metro जितनी चीजें फुलफिल नहीं करा सकता, लेकिन कुछ ज्यादा फायदा दिलाता नहीं है दूसरे मीडियम ऑफ ट्रांसपोर्टेशन से जो कि इससे कई गुना सस्ते हैं। और इसके लिए monorail अच्छा मीडियम ऑफ ट्रांसपोर्टेशन नहीं बन पा रहा बहुत शहरों के लिए, और India में इसके लिए दूसरे जगहों पे monorail देखने नहीं मिलती। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। आपको मैं फिर से एक बार याद दिलाना चाहूंगा कि बनाइए Diwali Kamyabi wali KukuFM के साथ, जहां पर DIWALI50 इस Coupon code का इस्तेमाल करने के बाद आपको ना सिर्फ 50% का डिस्काउंट मिलेगा इसके प्रीमियम सब्सक्रिप्शन पर, लेकिन 10 लाख रुपए तक के गिफ्ट्स भी आप जीत सकते हो। तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक के जरिए KukuFM को सब्सक्राइब करना ना भूले।